आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
एक pendulum clock है हमारे पास, जिसका pendulum iron का बना हुआ है, उसकी लेंथ है वन मीटर, ठीक है, और हमें उसका जो कोएफिशिएंट है थर्मल एक्सपेंशन वो दे रखा है टेन की पावर माइनस फाइव पर डिग्री सेल्सियस, ठीक है। हमने क्या किया, टेम्परेचर को टेन डिग्री सेल्सियस से बढ़ा दिया, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन है कि क्लॉक में क्या चेंज आएगा, वो कुछ टाइम लूज करेगी या गेन करेगी, ठीक है। तो पहले हम समझते हैं कि ऐसा क्यों होगा, वो गेन या लूज क्यों करेगी। तो pendulum clock में क्या होता है कि मेरा मान लो pendulum है, ठीक है, तो ये कुछ डिस्टेंस ट्रेवल करता है, इससे हमारे सेकंड्स चलते हैं, ठीक है, वन सेकेंड या ऐसे करके इसका जो टाइम पीरियड आता है वो टू सेकेंड आता है, तो एक उस तो इसके टाइम पीरियड से हम पता करते हैं कि दो सेकेंड हो गए। उसके सिंपल pendulum है ये, इसके टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्या होता है हमारा, T is equal to two pi under root L by G, जो कि हमें ज़्यादातर को याद होता है, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है कि जैसे हम इसे हीट करेंगे, हमने क्या किया, टेम्परेचर टेन डिग्री सेल्सियस से बढ़ा दिया, तो इसके एल में कुछ चेंज आएगा, इसका कुछ एक्सपेंशन होगा, यानी इसकी लेंथ पहले जो कोई एल थी जो कि हमें वन मीटर दे रखी है, अब कुछ बढ़ के एल प्लस डेल्टा एल हो जाएगी, और उस डेल्टा एल की वजह से इसके टाइम पीरियड में चेंज आएगा, और टाइम पीरियड में अगर चेंज आ गया तो इसका टाइम जो बता रहा है वो बदल गया, टाइम पीरियड बढ़ जाएगा क्योंकि एल की वैल्यू कुछ बढ़ जाएगी, तो इसकी वजह से कुछ टाइम लूज करेगा, ठीक है। तो ये तो पक्का है कि लूज करेगा, यानी पहले और दूसरे ऑप्शन में हमारा कुछ होना है, अब हमें उसकी वैल्यू निकालनी है। तो पहले हम देखते हैं कि ये हमारा टी जो हमारा एक्चुअल है, अब हम निकालते हैं टी डैश, वो क्या होगा, two pi under root L plus delta L by G, ठीक है, क्योंकि लेंथ में कितना चेंज हुआ, एल प्लस डेल्टा एल, ठीक है। और अगर मैं इसे ढंग से लिखूँ एल प्लस डेल्टा एल, इसकी वैल्यू क्या होगी, जो एल, ये एल प्लस डेल्टा एल क्या है मेरा एल फाइनल, और एल फाइनल का फॉर्मूला क्या होता है, L one plus alpha delta T, तो क्या बन गया वन प्लस यानी टी डैश की वैल्यू क्या आएगी, two pi under root L one plus alpha delta T, ठीक है, और अपॉन जी, ठीक है। अगर मुझे चेंज निकालना है तो क्या होगा, टी डैश माइनस टी, और इनकी वैल्यू अगर मैं लिखूँ तो टू पाई, ठीक है, वो under root L by G हम कॉमन ले लेंगे क्योंकि दोनों में आ रहे हैं, बचेगा क्या, one plus alpha delta T जिसकी पावर मेरी वन बाई टू है, माइनस वन, केवल यही बचेगा। बाकी सब चीज़ें बदल चुकी हैं मतलब यहाँ से माइनस कर दिया हमने। अब क्या हम इसमें लगाएँगे बाइनोमियल क्योंकि अल्फ़ा डेल्टा टी की वैल्यू बहुत कम है। अल्फ़ा ही इतना टेन की पावर माइनस फाइव में तो ये क्या बनेगा? Two pi under root L by G इसमें अगर मैं बाइनोमियल लगाऊँगा तो ये one plus one by two alpha delta T minus one तो ये वन से वन कैंसिल हो जाएगा। इसको अगर मैं ये मेरा क्या है? Two pi under root L by G यानी कि टी जो पहले था तो क्या बनेगा? T minus T dash sorry T dash minus T हमने उससे माइनस किया था, ठीक है? तो T dash minus T equal to ये पूरा टी लिख देते हैं, ये one seven cancel one by two alpha delta T ये मेरा टाइम है, ये टेम्परेचर है तो उनको हम थोड़ी देर के लिए लिख रहे हैं, वैसे ये सेव नहीं करनी चाहिए, मैं कुछ और मान, इसमें थीटा मान लेता हूँ टेम्परेचर को डेल्टा थीटा भी कर देते हैं ठीक है? तो ये बन गया। हमसे पूछा है कि कितना टाइम लूज करेगा गेन करेगा, वो कैसे आएगा? रिलेटिव चेंज से, यानी डेल्टा टी बाई टी इसे अगर मैं डेल्टा टी करूँ अपॉन टी ये जो वैल्यू मेरी, ये होगी one by two alpha delta theta. इसको मुझे चेंज निकालना ये मेरा असली चेंज जो मेरा चेंज आ गया। ठीक है? तो अब मुझे क्या करना है? ये है जो चेंज आया टाइम में ऑप्शन दिए मेरे पर डे तो ये तो है पर सेकेंड पर डे में कितना होगा? पर डे में कितना होगा वो हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा तो उसके लिए क्या करेंगे? जितनी एक डे में सेकंड होती है उसका मल्टीप्लाई करेंगे इसमें। इसमें मल्टीप्लाई करने का मतलब इस केस में मल्टीप्लाई करना हमें। तो सीधा हम इसी में करते हैं। One by two alpha delta theta into thirty six hundred into twenty four. ठीक है? तो इसकी वैल्यू देख लेंगे हम क्या है कि पूरी कैलकुलेट करके इनकी वैल्यू रख देते हैं पहले। तो वन बाई टू से इसे डिवाइड करूँगा तो ये twelve into thirty six hundred into alpha की वैल्यू टेन की power minus five into delta theta यानी कि टेन। ठीक है तो इसकी वैल्यू जो होगी वो हमारा होगा फाइनल आंसर। तो हम कैलकुलेट करके देख लेते हैं इसकी वैल्यू क्या आती है, ठीक है। इसकी वैल्यू आती है फोर पॉइंट थ्री टू, ठीक है, और सेकेंड। तो ये हमारा फाइनल आंसर है। जो हमारी क्लॉक है वो पर डे इतने सेकेंड लूज करेगी। लूज इसलिए करेगी क्योंकि लेंथ बड़ी है, टाइम जल्दी जल्दी ट्रेवल करेगी तो हमें ज़्यादा टाइम बताएगी, जबकि एक्चुअली उतना टाइम नहीं होगा, तो वो लूज करेगी टाइम, ठीक है। तो इसमें हमारा बी ऑप्शन करेक्ट है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।